Agarwal classes, आप सभी का shobhit agarwal classes में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज जो टॉपिक है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और पार्ट टेन है और लास्ट पार्ट है transformation का। हम पढ़ रहे थे transformation, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है सभी कंपटीशन के एग्ज़ाम के लिए, चाहे वो T G T, P G T, L T grade, triple S C, कोई भी एग्ज़ाम है, आ, सभी एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट। और यूपी बोर्ड, कोई भी बोर्ड एग्ज़ाम है जहाँ पर भी transformation टॉपिक है, बेसिक टू एडवांस लेवल यहाँ पर आपको बताया गया है। तो आज जो transformation है compound एंड कॉम्प्लेक्स सेंटेंस किस तरीके से हम बदलेंगे एक दूसरे में, वो यहाँ पर देखेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट बेसिक से रूल्स हैं। वैसे कॉम्प्लेक्स और compound में बेसिकली आपको क्लियर कर चुका हूँ क्या होता है, सिर्फ यहाँ पर हम रूल्स को डिस्कस करेंगे। तो जो भी नए व्यूअर्स हैं जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। और प्रीवियस वीडियो अगर नहीं देखी है तो वीडियो का लिंक आपको टेलीग्राम में मिलेगा, आप वहाँ पर वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ पर जाकर आप देख लेना। और साथ ही में आ, इसका pdf आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पर, टेलीग्राम को फॉलो ज़रूर कर लें। तो conversion of compound and complex sentence, देखिए अगर वाक्य कंडीशनल है, देखिए वाक्य कैसा है, कंडीशनल वाक्य को हम इफ़ अनलेस या अनटिल की सहायता से कॉम्प्लेक्स हम बना सकते हैं। अगर हमारे सामने एक compound सेंटेंस आ रहा है और हमें ऐसा लग रहा है वाक्य में कोई कंडीशन दी गई है, तो उस समय हम इफ़ या अनलेस का वाक्य का प्रयोग, अनलेस इफ़ या अनलेस का प्रयोग करके हम वाक्य को कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे speak the truth and you will be excused, you will be accused, तो यहाँ पर एक्यूज्ड है, तो यहाँ पर आपको बोला, यहाँ पर कंडीशन दी गई है कि सच बोलो और तुम्हें एक्सक्यूज एक्यूज्ड कर दिया जाएगा। तो if you speak the truth you will be accused. कारण बताना है अगर कहीं पर वाक्य में, तो हम, हमें पता है सो हेंस देयरफॉर compound में यूज होता है और उसी का अल्टरनेट जो यूज होता है कारण बताने में बिकॉज या एज का प्रयोग करते हैं। तो जहाँ पर सो हेंस देयरफॉर आ रहा है उसे आप बिकॉज में बदल देंगे अकॉर्डिंगली। वाक्य आपके सामने, I am poor so I can not give you money, I can not give you money because I am poor. Otherwise को हटाकर हम अनलेस का प्रयोग हम करेंगे। अगर अदरवाइज आता है compound सेंटेंस में और अनलेस जो आता है वो आता है कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में। जैसे go there otherwise you will be punished, तो यू विल बी पनिश्ड, तुम, तुम्हें दंडित किया जाएगा अनलेस यू गो देयर, यदि तुम वहाँ पर नहीं जाते। इस तरीके से वाक्य आप कंबाइन कर सकते हैं। अगर बट है ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। बट को हटाकर दो यट का या ऑल्दो का हम प्रयोग कर सकते हैं। बट आता है, बट किसमें आता है? Still, but, adversative conjunction compound sentence में आता है। तो हम दो यट का प्रयोग करके आप वाक्यों को कॉम्प्लेक्स बना देंगे। The ship caught fire but passenger were saved. तो यहाँ पर दो यद्यपि शिप में आग लग गई फिर भी जो पैसेंजर थे वो बच गए। तो ये बेसिक से रूल थे, कोई ज़्यादा हार्ड होता नहीं है टॉपिक कॉम्प्लेक्स से compound बनाने में। तो कुल मिला के कुछ ही चीज़ों को आपको याद रखना है। अगर कहीं पर आपके सामने विरोधाभासी बात आ रही है, बट वगैरह कुछ आ रहा है, तो दो एट का प्रयोग कर लेंगे। कहीं पर कारण बताया जा रहा है तो बिकॉज का प्रयोग कर लेंगे, और अदरवाइज आ रहा है तो अनलेस का प्रयोग कर लेंगे, और कहीं पर आपको कंडीशन दी जा रही है तो इफ अनलेस का प्रयोग कर लेंगे। तो इस तरीके से वाक्य आप compound से कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स से compound कर सकते हैं। चलिए ठीक है, बाय बाय। ये सारा का सारा मटेरियल आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करा दिया जाएगा। टेलीग्राम को आपको फॉलो करना पड़ेगा और चैनल को सब्सक्राइब भी करना पड़ेगा। ठीक है, लाइक करें, शेयर करें अपने इस वीडियो को और जो प्रीवियस वीडियो थी उन सभी को। Thank you very much, bye bye.